ये कहानी है पूरे हिंदुस्तान में हिंदवी स्वराज की स्थापना करने वाले मराठा शासन के अंत की। आखिरकार क्या गलती हुई कि पूरे देश में राज्य करने वाला मराठा राज्य खत्म हो गया। मुगल राज्य का अंत साल 1737 में ही शुरू हो गया था, जब मुगलों के ज्यादातर हिस्से पर मराठाओं का कब्जा हो गया था। 1739 में नादिर शाह ने भारत पर हमला किया और दिल्ली को पूरी तरह से खत्म कर दिया। 1757 में रघुनाथ राव ने दिल्ली पर हमला किया और दुर्रानी शासक को वापस अफगानिस्तान लौटने पर मजबूर कर दिया था। इसके बाद मराठा सरदार सदाशिव राव भाऊ ने अटक और पेशावर को भी अपने राज्य में शामिल करना चाहा, जिसकी वजह से अफगानिस्तान का सुल्तान अहमद शाह अब्दाली, जिसको दुर्रानी भी कहते हैं, उसको अपने राज्य पर संकट महसूस होने लगा। न केवल अहमद शाह बल्कि मराठों की शक्तियों से संपूर्ण उत्तर भारत के अवध के नवाब सुजाउद्दौला और रोहिल्ला सरदार नजीबुद्दौला भी अपने ऊपर खतरों के बादल महसूस कर रहे थे। कहानी है 1747 की, जब अहमद शाह अब्दाली, जो कि दुर्रानी राज्य का संस्थापक था, उसने दुर्रानी की गद्दी संभाली। काफी सारे भारतवर्ष के राजा और नवाब जो कि मराठाओं के अत्याचारों से डरे हुए थे, उन लोगों ने अहमद शाह अब्दाली को भारत आने और उनकी सहायता करने का निमंत्रण दिया। ये समाचार जब गुप्तचरों द्वारा मराठा सरदारों के पास पहुंचा तो 1747 को पेशावर में दत्ताजी सिंधिया, जिनको महान पेशवा बालाजी बाजीराव ने वहां का सेनापति बनाया था, उन्होंने दुरानी साम्राज्य के खिलाफ युद्ध की घोषणा कर दी, लेकिन अफगान सेना और सुजाउद्दौला ने उन्हें धोखे से मार दिया। उस वक्त सदाशिवराव भाव मराठा सरदारों में सबसे वीर माने जाते थे, क्योंकि उन्होंने 1759 के युद्ध में निजाम की सेनाओं को हराया था, जिसके बाद उनके अश्वर में काफी वृद्धि हुई और वो मराठा साम्राज्य के सबसे ताकतवर सेनापति में गिने जाने लगे। अब जबकि पेशावर में दत्ताजी सिंधिया की धोखे से हत्या हो चुकी थी, तो ये बात एक मराठा साम्राज्य को ललकारने जैसी थी। उस समय मराठा साम्राज्य में पेशवा सबसे बड़ी पदवी हुआ करती थी और उस समय के पेशवा थे पेशवा बालाजी बाजीराव। पेशवा बालाजी बाजीराव के पास अब सबसे बड़ा प्रश्न ये था कि पेशावर का बदला कैसे लिया जाए और अहमद शाह अब्दाली और ताकतवर बादशाह से लड़ने के लिए किसे भेजा जाए। अब इसके लिए मराठा साम्राज्य में काफी सारे उम्मीदवार थे, इसीलिए सभी उम्मीदवारों में एक प्रतियोगिता रखी गई जिसमें सबको अपनी अपनी युद्ध नीति बतानी थी कि कैसे वो अहमद शाह अब्दाली को खत्म कर सकते हैं। काफी लंबी प्रतिस्पर्धा के बाद सदाशिवराव भाव को सर्वश्रेष्ठ उम्मीदवार माना गया।
1760 में सदाशिवराव भाव अपनी समस्त सेना को उदयगिरी से लेकर सीधा दिल्ली की ओर रवाना हुए। उस समय अहमद शाह अब्दाली दिल्ली को पार करके अनूप शहर यानी आज के दौर में पहुंच चुका था और वहां पर उसका साथ दे रहे थे अवध के नवाब सुजाउद्दौला और रोहिल्ला सरदार नजीबुद्दौला। इस तरफ सदाशिव भाव के नेतृत्व में मराठा दिल्ली में पहुंचे तो उन्होंने लाल किला जीत लिया और उसके बाद उन लोगों ने कुंजपुरा किले पर हमला कर दिया। कुंजपुरा में अफगानों को पूरी तरीके से तबाह करके उनके सामान और खाने पीने की आपूर्ति मराठा सरदारों ने छीन ली। अब क्योंकि मराठा पुणे से सीधे चले आ रहे थे तो धीरे धीरे उनके धन में भी कमी हो गई थी, तो उन्होंने लाल किले की चांदी की चादर को भी पिघलाकर उससे धन कमा लिया। 14 जनवरी सन 1761 को बुधवार के दिन सुबह 8 बजे अहमद शाह अब्दाली की अफगान सेना और सदाशिवराव भाव की मराठा सेना आमने सामने आ चुकी थी। दोनों में काफी भयंकर युद्ध चल रहा था। अब क्योंकि अहमद शाह अब्दाली की सहायता करने के लिए और उसे खाने पीने की चीज पहुंचाने के लिए रुहेलखंड के राजा लगे हुए थे, लेकिन मराठा उस समय अकेले हो गए थे, तो मराठाओं की सेना में भुखमरी फैलती ही जा रही थी। लेकिन मराठी सैनिक बहुत बहादुरी से युद्ध करते ही जा रहे थे। सदाशिवराव भाव के भतीजे विश्वास राव, जो कि उम्र में काफी छोटे थे, वो भी युद्ध में थे और उनको युद्ध के बीच में एक गोली लगती है, जिसके कारण सदाशिवराव भाव अपने हाथों से उतरकर विश्वास राव को देखने के लिए मैदान में पहुंचते हैं तो विश्वास राव मर चुके थे। और इसी बीच सदाशिवराव भाव को उनके हाथी पर नाप देखकर मराठी सैनिकों के बीच में भ्रम फैल जाता है कि सदाशिवराव भाव मारे गए हैं और मराठी सैनिक भाग खड़े होते हैं। सदाशिवराव अपनी आखिरी सांस तक बहादुरी से युद्ध करते हैं और अंततः वीरगति को प्राप्त होते हैं और इसी के साथ महान मराठा साम्राज्य का पतन शुरू हो जाता है। ऐसी ही कुछ स्टोरी Bahubali-3 मूवी में आ सकती है। तो आप हमें बताइए आप Bahubali-3 के लिए कितने एक्साइटेड हैं। साथ ही अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और फिल्मी दुनिया से जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल जिसका नाम है बॉलीग्राड स्टूडियोज।